Hello friends, एक बार फिर से स्वागत है आपका इस नए वीडियो लेक्चर में। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम लोग बात करने वाले हैं VOD के बारे में। ठीक है, VOD का फुल फॉर्म होता है video on demand. अपने हिसाब से जो हमारा डिमांड है उस हिसाब से हम लोग वीडियो देखते हैं। जो भी वीडियो हम लोग को पसंद आता है उसको देख सकते हैं, तो इसको बोलते हैं क्या, video, video on demand, VOD बोलते हैं। ठीक है, इसमें क्या होता है कि इसमें हम लोग वीडियो को डाउनलोड भी कर सकते हैं, बाद में देखने के लिए इसको डाउनलोड कर सकते हैं, या कि मन मा, मन माने चाहे से हम लोग वीडियो इसमें देख सकते हैं। तो इसको क्या बोलते हैं, video on demand. जो भी डिमांड में है कस्टमर के, जो भी डिमांड, जो भी वीडियो देखना चाहता है उसको दिखाया जाए, तो इसको क्या बोलते हैं हम लोग, video on demand. ठीक है, तो इस वीडियो लेक्चर में हम लोग देखेंगे जो वीडियो है उसका हिस्ट्री देखेंगे, कौन इंट्रोड्यूस किया था, कब इंट्रोड्यूस किया था, इसका हिस्ट्री क्या है, क्या है, इसका बेसिक नॉलेज देखेंगे, VOD क्या होता है इसका बेसिक नॉलेज देखेंगे। इसके बाद इसका वर्किंग प्रिंसिपल देखेंगे, जो VOD होता है कैसे वर्क करता है, इसका ब्लॉक डायग्राम देखा जाएगा कि VOD का ब्लॉक डायग्राम क्या होता है, फिर इसका एप्लीकेशन या फिर यूजेस देखा जाएगा। ठीक है, तो इन सारे टॉपिक को आप बहुत अच्छे से तरीके से समझ पाएंगे, तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इम्पोर्टेंट है VOD. ठीक है, तो सबसे पहला जो फर्स्ट पॉइंट है वो हिस्ट्री ऑफ VOD है। ठीक है, VOD का जो हिस्ट्री है उसके बारे में हम लोग सबसे पहले देखते हैं। तो फर्स्ट पॉइंट है, जो फर्स्ट VOD था, फर्स्ट video on demand था, उसको लॉन्च किया गया था हांगकांग के द्वारा। ठीक है, नियर अबाउट 1990 में। ठीक है, 1990 में इसको लॉन्च किया गया था हांगकांग के द्वारा। वीडियो ऑन जो डिमांड था, जो फर्स्ट video on demand था, उसको लॉन्च किया गया था। US has use it through cabling 2020। अगर हम लोग यूनाइटेड स्टेट की बात करें, अगर हम लोग यूएस की बात करें, तो यहाँ पे जो VOD यूज हो रहा है इस समय भी जो यूज हो रहा है वो केबलिंग के थ्रू यूज हो रहा है। ठीक है, तो VOD हम लोग दो तरह से कर सकते हैं, केबलिंग के थ्रू भी कर सकते हैं, उसके बाद वायरलेस, जो वायरलेस से बिना केबल के थ्रू हम लोग VOD कर सकते हैं, VOD देख सकते हैं। ठीक है, तो जो अमेरिका है वहाँ पे जो केबलिंग के थ्रू हम जो VOD है उसका यूज़ कर रहा है। In past VOD suffered from a lack of bandwidth. अगर हम लोग कुछ समय पहले की बात करें तो जो VOD था, video on demand था, उसमें क्या था, लैक ऑफ बैंडविड्थ, कम उसमें बैंडविड्थ था। ठीक है, लेकिन जैसे जैसे समय गुजरता गया, जैसे जैसे समय बीतता गया, उसमें क्या हुआ, जो VOD था उसका जो बैंडविड्थ है वो भी बढ़ने लगा। पहले का समय था जो VOD था उसे मान लेते हैं कम ही चैनल से कम ही वीडियो देख पाते थे, लेकिन आज के समय में क्या है, बहुत सारा वीडियो चैनल है, बहुत सारे चैनल्स आपको मिल जाएंगे इसमें देखने के लिए। लेकिन इसमें क्या होता है, आपको पेड करना पड़ता है। ठीक है, जो VOD होता है वो पेडिंग होता है, आप पेड करेंगे और मन माने चाहे से जो भी आपको देखना चाहते हैं हर एक चैनल उसमें देख सकते हैं। हर एक चैनल के लिए आपको देना होगा क्या, पेड करना होगा।
अगला point, nowadays in twenty twenty one VOD works very well as large bandwidth available. तो मैंने अभी बताया है कि आज के समय जो VOD था, VOD है, उसका जो बैंडविड्थ है वो लार्ज है, कई सारे चैनल को हम लोग देख सकते हैं, ठीक है। कई सारे जो लार्ज बैंडविड्थ में जो VOD है आज के समय में अवेलेबल है, उपलब्ध है। इसके बाद हम लोग समझते हैं जो VOD है उसका बेसिक, ठीक है। तो first point, VOD is such type of system in which user can select a program of his choice and watch and listen to audio video. मैंने पहले ही बताया वीडियो क्या है आपका। जो भी कस्टमर है, जो भी कंज्यूमर है, वो अपने हिसाब से, अपने चॉइस से, ठीक है, वीडियो को वॉच कर सकता है, लिसन कर सकता है, सुन भी सकता है, या फिर ऑडियो हो या फिर वीडियो हुआ। तो जो भी कंज्यूमर होगा, जो भी देखने वाले होंगे, जो भी कस्टमर होंगे, वो अपने मनमाने चाहे से जो भी उनका मन करेगा उस चैनल को देखेंगे या फिर नहीं देखेंगे, ठीक है। तो इसको क्या बोल सकते हैं हम लोग, VOD बोलते हैं, video on demand. जो भी कस्टमर है, जो भी कंज्यूमर है, जो भी वीडियो देखना चाहता है उसको दिखाया जाए, तो इसको बोलते हैं क्या, VOD, video on demand. अगला point, VOD can work by two different network. तो VOD होता है जो दो डिफरेंट नेटवर्क में वर्क करता है। पहला आपका वाइड जियोग्राफिक रीजन और दूसरा सैटेलाइट बेस्ड रीजन। मतलब ये आपका केबलिंग के थ्रू हो गया, ये आपका वायरलेस हो गया, ठीक है। तो जो VOD होता है दो तरह से वर्क करता है। केबलिंग के थ्रू हम लोग ले सकते हैं video on demand, और जो VOD है वो वायरलेस के थ्रू भी ले सकते हैं, ठीक है। इसको वो क्या बोलते हैं, सैटेलाइट बेस्ड नेटवर्क बोलते हैं। तो इन दोनों दो डिफरेंट नेटवर्क में जो VOD होता है वर्क करता है, केबलिंग के थ्रू और वायरलेस के थ्रू। अभी हम लोग समझते हैं इसका अगला पॉइंट। इसका जो अगला पॉइंट है उसका ब्लॉक डायग्राम है। जो VOD है उसका block diagram, basic block block diagram क्या होता है। सबसे पहले यहाँ पे होगा नेटवर्क जो कि सैटेलाइट होता है, ठीक है। अगर हम लोग वायरलेस की बात कर रहे हैं, जो सैटेलाइट वाला है, ठीक है, उसकी बात कर रहे हैं, तो यहाँ पे कई सारे डीटीएच होंगे, ठीक है। यहाँ पे आपका क्या होगा, सैटेलाइट होगा, यहाँ पे आपका वीडियो सर्वर होगा। वीडियो सर्वर से जो भी वीडियो, जो भी चैनल है वो अपने सिग्नल को भेजेंगे कहाँ पे, सैटेलाइट के पास। और जो सैटेलाइट होगा वो सारे सिग्नल को भेज देगा कहाँ पे, सारे जो भी डीटीएच उसके हैं, जो भी उसके कस्टमर हैं, ठीक है, उसको यहाँ पे भेज देगा। तो यही होता है इसका basic block diagram. Video VOD का जो बेसिक ब्लॉक डायग्राम होता है यही आपका चार ब्लॉक इसमें होता है। आपका वीडियो सर्वर होगा, यहाँ पे नेटवर्क होगा जो कि सैटेलाइट होगा, और यहाँ पे कई सारे डीटीएच कनेक्ट होंगे, ठीक है। यहाँ से जो वीडियो सर्वर होगा वीडियो को ट्रांसमिट करेगा कहाँ पे, सैटेलाइट के पास। सैटेलाइट जो नेटवर्क है वहाँ पे सैटेलाइट के पास वीडियो को ट्रांसमिट करेगा, और फिर जो सैटेलाइट है उसको वो क्या करेगा, जो डिफरेंट यूजर्स हैं, जो जो डीटीएच के डिफरेंट यूजर्स हैं उनको ट्रांसमिट कर देगा, ठीक है।
तो ये होता है आपका basic block diagram video VOD का। अब हम लोग देखने वाले हैं जो VOD है, video on demand, उसका वर्किंग प्रिंसिपल किस तरह से वर्क करता है। तो first point, VOD provides all common features of DVD player. जो डीवीडी प्लेयर पहले के समय में यूज़ कर रहे थे, आज के समय में बहुत कम यूज हो रहा है, ना के बराबर यूज हो रहा है। पहले के समय में डीवीडी प्लेयर आपका आता था इस तरह से, इसमें कैसेट लगे होते थे, तो कैसेट लगा के उसको चलाते थे। जो भी मूवी देखना होता था, जिस भी मूवी को प्ले करना होता था, डीवीडी प्लेयर से हम लोग देख सकते थे। तो इससे जो है कॉमन फीचर जो होता है डीवीडी का, जो कॉमन फीचर है वो सारे प्रोवाइड कर देता है कौन, VOD, video on demand. अगला point, VOD has standard TV receiver and setup box. तो VOD जो होता है एक स्टैंडर्ड टीवी रिसीवर भी होता है और सेटअप बॉक्स भी होता है। तो सेटअप जो सेट ऑफ बॉक्स होता है उसमें क्या होता है, एक बॉक्स के फॉर्म में होता है, उसको रिचार्ज करना पड़ता है। तो इतने का आप रिचार्ज करेंगे तो इतना चैनल आप देख पाएंगे, इस तरह से होता है सेटअप बॉक्स। अगला point, VOD offer subscriber to view और प्रोग्राम लेटर। जो VOD होता है वो उसमें क्या होता है, जो भी सब्सक्राइबर हैं, जो भी पैसा पेड किए हैं उस चैनल को देखने के लिए, वो क्या कर सकता है, आप जो भी प्रोग्राम है उसको बाद में भी देख सकते हैं, ठीक है। अगला point, video server has video database from where subscriber can request for their demand. तो वीडियो सर्वर क्या होता है, ऐसा स्थान होता है, ऐसा जगह होता है जहाँ पे जो भी सब्सक्राइबर हैं अपने रिक्वेस्ट को ट्रांसमिट करते हैं कि हमको ये चैनल देखना है, ठीक है। तो वहाँ पे जो वीडियो सर्वर है उसको रिक्वेस्ट को ग्रांट करता है कि इस सब्सक्राइबर को इस चैनल को प्रोवाइड किया जाए, और वहाँ से वीडियो सर्वर के थ्रू उस चैनल को भेज दिया जाता है कहाँ पे, उस सब्सक्राइबर के पास, ठीक है। तो यहाँ से उस, उसका डिमांड पूरा हो जाता है, अपना वीडियो देख पाता है। अगला पॉइंट है, setup box is use to process video और and provide basic function as it is there with DVD player. तो जो सेटअप बॉक्स होता है वो सारे फंक्शन वीडियो, वीडियो का जो प्रोसेस होता है उसमें यूज होता है, ठीक है। एंड प्रोवाइड्स बेसिक फंक्शन, जो भी डीवीडी प्लेयर का बेसिक फंक्शन है, ठीक है, मूवी देखने का जो भी कुछ किसी भी चीज़ को देखने के लिए जो डीवीडी प्लेयर का हम लोग यूज़ कर रहे थे उसका जो बेसिक फंक्शन था उसके सारे फंक्शन को प्रोवाइड कर देता है कौन, सेटअप बॉक्स, ठीक है। अगला point, customer can call using telephone network और they can request online by internet for their demand. तो जो भी कस्टमर हैं वो पेड करके अपना चैनल, जो भी चैनल देखना चाहते हैं सेटअप बॉक्स में, उस सेटअप बॉक्स वाले का एक आपका होगा ऑनलाइन सेंटर होगा, ठीक है, सर्वर होगा, उसका वीडियो सर्वर होगा या फिर उसका नेटवर्क बना होगा। तो वहाँ पे आप कॉल करेंगे, कॉलिंग के थ्रू टेलीफोन नेटवर्क में जो भी टेलीफोन नेटवर्क होगा वहाँ पे आप कॉल कर सकते हैं और जो भी चैनल आप देखना चाहते हैं, ठीक है, उस पर आप रिक्वेस्ट करेंगे कि यह चैनल हमको देखना है, ठीक है, तो उसके हिसाब से आपका रिक्वेस्ट ग्रांट करेगा वो और आपको उस आप उस चैनल को अपने टीवी पर देख पाएंगे, ठीक है। तो इस तरह से होता है ये आपका VOD का वर्किंग प्रिंसिपल। अब हम लोग देखते हैं जो VOD है, video on demand, उसका एप्लीकेशन कहाँ पे है, उसका यूजेज कहाँ पे होता है। तो फर्स्ट यूजेज है एजुकेशनल इंस्टीट्यूट में। जो भी एजुकेशनल इंस्टीट्यूट है जहाँ पे पढ़ाई लिखाई की बात होती है, जो भी एजुकेशनल इंस्टीट्यूट है वहाँ पे क्या यूज कर सकते हैं हम लोग, वीडियो VOD का यूज होता है, ठीक है, video on demand का यूज होता है। बड़े बड़े जो एजुकेशनल इंस्टीट्यूट है वहाँ पे यूज होता है, छोटे इंस्टीट्यूट में नहीं। Used in video conference, video conference में भी वीडियो का यूज कर सकते हैं। मान लेते हैं कि वीडियो को रिकॉर्ड कर लेना है, फिर कुछ सुनना है कि इसमें क्या गलती रह गई या फिर कुछ और, तो यहाँ पे VOD का यूज़ करते हैं वीडियो कॉन्फ्रेंस में। Games and music on demand, games और म्यूजिक ऑन डिमांड, इसमें भी हम लोग यूज़ कर सकते हैं क्या, VOD। Local news and weather forecasting, इसमें भी हम लोग VOD का यूज़ करते हैं। अगर हम लोग को मान देखना है कि लोकल न्यूज़ क्या है आज के समय का, आज के दिन का लोकल न्यूज़ क्या है, या फिर आने वाला जो कल है या फिर दो दिन बाद का जो मौसम है, जो वेदर है वो कैसा रहेगा, तो यहाँ पे VOD का हम लोग यूज़ करेंगे, यूज होता है। प्रोवाइड्स फिल्म ऑन डिमांड, जो भी मूवी हम लोग को देखना है वो प्रोवाइड कर देता है कौन, VOD। तो ये सारे आपके क्या है एप्लीकेशन, इससे भी बहुत सारे एप्लीकेशन है VOD के, ठीक है। तो I hope यह वीडियो लेक्चर आपको अच्छे से समझ में आया होगा। VOD क्या होता है, इसका हिस्ट्री क्या है, इसका बेसिक क्या है, इसका वर्किंग प्रिंसिपल क्या है, इसका ब्लॉक डायग्राम क्या है, इसका एडवांटेज क्या है, इन सारे टॉपिक को आप अच्छे से समझ पाए होंगे, ठीक है। तो वीडियो समझ में आया होगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर कोई भी डाउट वीडियो में रह गया हो तो आप उसको कमेंट करके पूछ सकते हैं, हर कोशिश संभव प्रयास किया जाएगा कि आपको डाउट को क्लियर किया जाए, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक खुश रहिए, मस्त रहिए, पढ़ते रहिए, क्योंकि एग्जाम आने वाला है। जय हिंद।